गुजराच चुनाव में सांदार प्रदर्सन, टूजी घोटाले पर फैसले के बाद कॉंग्रेस के लिए एक और राहत की खबर है मुंबई के हाई प्रफाइल आदर सोसाइटी मामले में महाराश्ट के पूर्व मुख्यमंत्री असोग चौहान को राहत मिली है मुंबई हाई कोट ने महाराश्ट के पूर्व मुख्यमंत्री असोग चौहान पर गवर्नर सी विद्यारावद्वारा दिये गए मुकदमा चलाने के आदेश को रद्ध कर दिया है महाराश्ट सरकार ने मुंबई के कोलाबा में आदर्स हाउसिंग सोसाइटी बनाई थी यह 31 मंजिला पौसिमारत युद्ध में मारे गए सैनिकों के विद्वाओं और भारती रक्षा मंत्राले के करमचारियों के लिए आवंटित किया गया था सोसाइटी बनने के कुछ सालों बाद एक RTI से खुलासा हुआ की तमाम नियमों को ताक पर रखकर सोसाइटी के फ्लैट्स, विरोक्रेट्स, नेताओं और सेना के अपसरों को बहत कम दामों में बेचे गए हैं इस घुटाले का परदाफास साल 2010 में हुआ, इस मामले में महाराष्ट के ततकालीन मुख्यमंत्री असोक चवहान को इस्तीफा देना पड़ गया था तो महीं 31 दिसंबर 2010 को बॉम्बे हाई कोट ने माना किया सीधे सीधे धोखेबाजी का मामला है इसके बाद कोट ने सोसाइटी को अंतरिम रहत देने से इंकार कर दिया, तीन महीनों के अंदर जमी दोच कर दिया जाए लेकिन इसके बाद मामली की जांच के लिए 2011 में महाराष्ट सरकार ने दो सदस्तीय न्याइक कमीसन का गठन किया इसके अधचता हाई कोट के रिटायर जेस्टिस जे ए पाटिल ने की इस रिपोर्ट में महाराष्ट के चार पूर्व मुख्य मंतरियों के नाम सामने आये इन में असोक चवहान, विलास राव देश मुख, सुसिल कुमार सिंदे और सिवा जी राव निम्बेल कर पाटिल सामिल थे इनके अलामदों पूर्व सहरी विकास मंतरी, राजे स्टोपे और सुनील तटकरे के साथ साथ 12 ब्योरो क्रिट्स का नाम सामने आया था जिन लोगों को फ्लैट आवंटीद किये गए थे, उनमें देव्यानी खोबरगड़ी का नाम भी सामिल था